हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल जेश्ट सिंप्लिफाइए आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत यूस्फूल होने वाला है तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा बाहर से अपने घरों को तो हम सभी साफ करते ही हैं डेली बेसिस पर अगर अंदर से भी ड्रॉर वगरा जो होते हैं उनको भी क्लीन करने में हम कुछ बातों का ध्यान रखे तो हमें दिवाली पे डीप क्लीनिंग करने की कोई जरुएत नहीं पड़ेगी सालों भर हमारा घर बिल्कुल और नाइस और क्लीन रहेगा तो यहां पर मैं अपने वर्क स्टेशन के ड्रॉर को क्लीन कर रही हूं इसके लिए मैं आपके साथ टिप पर शेयर कर रही हूं आप पहले अगर आपका ड्रॉर पुरा निकलने वाला है तो उसे निकाल के अच्छे से नीचे क्लीन से रिलेटेड नहीं है उन्हें आप फटा दे और चीजों को स्टेशनरी वगरा को अर्गनाइस करने के लिए मैंने आपे कुछ फूड कंटेनर का यूज किया है जो की फूड वगरा ओर करने पर हमारे घर में एकठा हो जाते हैं उन्हें हम फेक देते हैं पर उन्हें बिल अलग-अलग सेग्रिगेट करके कोईन्स वगरा अक्सर हमारे आदत होते हैं हम ड्रॉर वगरा में डाल देते हैं तो उसको भी और्गनाइस करके ही रखना चाहिए पैसे तो बिल्कुल भी इधर उदर फेक के बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए और यहां पर देखिए मै अपने हाथ पे इस तरह के से फोल्ड कर रही हूं और फोल्ड करने के बाद मैं इसे और्गनाइस करने के लिए यूज कर रही हूं मेरे पास एक ट्यूब लाइट का यह बॉक्स था तो इसे मैंने छोटे-छोटे पीसे में कट कर लिया है और इसमें मैं इसे और्गनाइस क क्लीन कर लिया है और यहां पर मैं दूसरे ड्रोर को भी और्गनाइज करने का तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूं तो इसमें मैंने पेपर का जो लाइनर लगाया था उसे निकाल के अच्छे से क्लीन कर लोंगी और एक साफ कपड़े से इस तरीके से डस्ट प्री कर लोंग तो देखें यहां पर मैंने एक DIY और्गनाइजर बनाया था एक में पास वालनट का बॉक्स था उसे मैंने सीधे में कट कर लिया है इससे मुझे दो और्गनाइजर मिल गया है छोटे छोटे एक मेरे पास चार्ट मसाला का जो बॉक्स होता है उसे मैंने 20 से कट कर लिया है कुछ नोट भी मैंने रखा है और एक यह जो बॉक्स देख रहे हैं यह चूड़ी का जो बॉक्स होता है वह है काफे दिन से यूज़ कर रहे हूं इसलिए सब पुराना हो गया है जैसी में पस दूसरा बॉक्स आएगा मैंसे रिप्लेस कर दूगी और यह जो मैंने अभी आपके साथ शेयर किया था टूगलाइट के जो बॉक्स का मैंने वायर को और्गनाईज करने के लिए जो बनाया है वो यहां पे मैं सारे वायर को यहां पे और्गनाईज करके रख रही हूं मूबायल का जो चार्जर होता है उसके भी वायर को इसमें और्गनाइज करके आप रख सकते हैं वालेट वगरा मैंने यहां पर रख दिया है और कुछ एक्स्ट्रा फोन था तो उसे भी मैंने यहां पर रख दिया अब इसे आप अराम से लगा सकते हैं तो देखा आपने बिना एक पैसे खर्च किये वे आपका जो ड्रॉर है और्गन बारियों के इसे मैं कैसे क्लीन करती हूँ इस तरह के जो बोक्स टाइप की चीजी होती है उन्हें क्लीन करना बड़ा ही मुस्किल हो यह एक ने चालना बेदा वो जाता है क्या करों आपकी कर्णी अधानी सब कॉआड़ने करें यह देखें इस तरह के से हमें सारे नीका ट इस तरीके से पोच लोंगी तो ये पूरा क्लीन हो जाएगा ये एक DIY क्लीनर है इसका वीडियो मैंने आपसे पहले भी शेयर किया हुआ है इसके बाद जितने भी चीजे इस बेट बॉक्स में मैं रखती हूँ उन्हें और्गनाइज करके अच्छे से रख लोंगी तो दिवाली का टाइम था तो मैंने सारे पिलो कवर जितने भी कुशन कवर वगएरा जो भी चीजे थी सब निकाल दिया था वाश करने के लिए उसके बाद मैंने इसे यहाँ पर और्गनाइज करके रख था और इसमें मैं बेट से रिलेटे जो भी चीजे होती है उन सभी च हाड लेंगे और इसके बाद इस वाला जो बॉक्स है इस साइड वाला तो यहाँ पर मैं आपके साथ टिप एक शेयर करना भूल गई थी कि मैं यहाँ पर टाइमर लगा करके काम को करती हूं जिससे कि मुझे पता रहता है कि कितने टाइम में मुझे काम को खतम करना है अच यहाँ इस्ट이 अच आप क्लीन करने के बाद इस वाले जो जो साइट का जो आप बॉक्स देख रहे हैं मैं अपने सारे बैट शिटेय्ट पिलो कवर कुशंड कवर दोहर वगारा जो भी होता है पर्दे अबर जो भी लिनन से रिलेटटर्ट चीजह होते हैं वो मैं इसमें और इन सब चीजों को और नाइज करने के लिए बी मैं जीरो कॉस्ट डियाईवाइजर का यूज करती हूं क्योंकि आप इसे जैसे मन वैसे यूज कर सकते हैं तो देखे यहाँ पर मैंने केरी बैक्स का यूज किया हुआ है और इसमें देखे इस वाले में मैंने पाइल सिस्टम में सारे बैट शिट को लगाया है और ये एक बॉक्स मैंने आपके साथ शेयर किया था और उसमें मैंने सारे पिलो कवर वगरा रख दिये हैं इस और एक पैकेट है तो इसमें मैंने सारे बैट शिट रख रही हूँ इस तरह किसी file system में रखने से आपको चीजे आसानी से मिल जाती है उन्हें ढूनना नहीं पड़ता है एक चादर निकलने के बजाए दस चादर आपके गिरते नहीं है और आराम से निकल भी जाते हैं कोई भी चीजों आसानी से आपको मिल जाती है चीजे और्गनाईज रहती है तो इसे clean करना भी आसान होता है तो कैसा लगा आपको मेरा आज का ये वीडियो कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजेगा इसी तरह की interesting home and kitchen से related tips and hacks मैं आपके साथ share करती रहती हूँ जिससे की आपका daily का काम आसान हो सके मिलती हूँ आपसे next video में thank you so much for watching